हेलो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हैं आप? आप सभी का स्वागत करता हूं। सभी स्टूडेंट्स फटाफट से जुड़ जाइए, आप सभी का तहे दिल से स्वागत है और very good afternoon to all of you. चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज के खूबसूरत से session को। आ, session नंबर हम 186 आज कवर कर रहे हैं, 187 आज हम कवर कर रहे हैं। मेरे साथ मेरे नए फाउंडेशन बैच में आप अगर नहीं जुड़े हैं तो जुड़िए। Unacademy लर्नर ऐप पर एसएससी एग्जाम में जाइए, कैट सब्सक्रिप्शन पर जाइए, ना केवल maths अन्य सभी विषय भी आपको मिलेंगी। ठीक है मेरे दोस्तों, चलिएगा। और 24 महीने का बैच लेकर Sahil ten as a code लगा दीजिए। अब जैसे ही Sahil ten as a code लगाओगे ना, अप्लाई कर देना, डिस्काउंट मिल जाएगा आपको। प्रोसीड टू पेपर जाकर पेमेंट कर लेना और क्रेडिट पॉइंट को रिडीम कर लेना। ठीक है मेरे दोस्तों, चलिए Sahil ten as a code लगाकर Unacademy पर आपको जितनी भी कैटेगरीज हैं सब में आपको बेनिफिट मिलने वाले हैं। ठीक है my dear, मैंने सुबह चक्रवर्ती ब्याज के क्वेश्चंस कराए हैं, जाकर वो भी आपको देखने हैं। और मॉक टेस्ट आप रात को आठ बजे जरूर लगाएं मेरे साथ में मिलकर, और साढ़े छः बजे कंपाउंड इंटरेस्ट का टेस्ट जरूर दें। ये सारी की सारी बातें जो मैंने आपको बता दी हैं, चलिएगा बिना किसी दिक्कत के। अब ये होमवर्क के क्वेश्चन थे कि 45 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से ड्राइविंग करने पर एक महिला एक मिनट पहले कार्यालय पहुंच जाती है और 40 की गति से चलेगी तो तीन मिनट लेट पहुंचेगी, तो दूरी बता दो। तो हमें पता है दो अलग अलग चाल हैं। अब यहाँ चाल और इसका टाइम का डिफरेंस दे रखा है, तो यहाँ भी डिफरेंस ही आएगा। और टाइम डिफरेंस है चार मिनट, वो एक मिनट पहले और वो तीन मिनट लेट बटे साठ। तो यहाँ हम कह सकते हैं पंद्रह बार जा रहा है और पंद्रह से हम काटेंगे तीन आ रहा है और पाँच से हम काटेंगे आठ आ रहा है, और दूरी आ गई कितनी, चौबीस किलोमीटर। इसको सॉल्व करने के लिए बोला गया था आपसे होमवर्क में। यहाँ आपने देखा तीन तिया नौ और दो ग्यारह बटे तीन ये हो गया, प्लस नाइन्टी टू है तो सात तिया सात तिया इक्कीस, गड़बड़ हो गई भाई। हाँ नहीं कोई दिक्कत नहीं है, नहीं कटेगा तो नहीं कटेगा, जरूर थोड़ी हर बार कटे। तो ग्यारह से काटा ये तैंतीस आ गया और दो से काटा ये छियालीस इंटू तीन या ग्यारह, तो forty six into three upon eleven. ठीक है, कोई इशू नहीं है। अब यहां से देखो सॉल्व करना कैसे करेंगे अब सॉल्व, तो छह तिया अठारह, चार तिया बारह और एक तेरह, एक सौ अड़तीस, एक सौ अड़तीस बटे ग्यारह करेंगे तो कितना आ रहा है, ग्यारह एकम ग्यारह पचे दो, ग्यारह दूनी बाईस, छः बटे ग्यारह, तो बाईस बारह को इसमें जोड़ दो आप तो फोर्टी फाइव आ रहा है, फोर्टी फाइव ये रहा, ऑप्शन नंबर डी आ रहा है। चक्रवृद्धि ब्याज से चार साल में तीन गुना हो जाती है तो कितने वर्षों में इक्यासी गुना होगी, तो चार साल में तीन गुना हो रही है, इक्यासी गुना कितना है, तीन की पावर चार है ना, तो जो पावर होती है उसी को गुना कर दो सोलह साल। क्या अच्छा तरीका है ना।
छोटी से छोटी संख्या जिसे 1875 को विभाजित करने पर एक पूर्ण वर्ग आ, बन जाता है। तो अब आप देखिए 1875 में अगर आप तीन का भाग देंगे तो क्या पूर्ण वर्ग बन रहा है क्या? तो तीन छिंग अठारह, तीन दूनी छह, तीन पंजे पंद्रह, यस। और दो से बन रहा है क्या? नहीं बन सकता। सात और पांच से कोई मतलब नहीं है, छोटी से छोटी संख्या पूछी गई है तो ए आंसर आ जाएगा। ठीक है माय डियर, आपको बात समझ में आ गई होगी, उम्मीद ये करता हूं आपसे, और जल्दी से जल्दी। ठीक है, अब चलते हैं आज के पहले प्रश्न की तरफ। मानक विचलन निकाल के दिखा दो, जिसको नहीं आता रिवाइज हो जाएगा, जिसको आता है आंसर निकालो। तो मानक विचलन कैसे निकालते हैं? सबसे पहले एक फॉर्मूला होता है वेरिएंस का, सिग्मा स्क्वायर, वो होता है mod x minus x bar, bar का मतलब माध्य, बटे एन का होल स्क्वायर। अब ये x क्या है? ये डेटा है, और बार क्या है? माध्य है। तो माध्य निकालते हैं तो क्या निकालेंगे? बीस और दस तीस, तीस और बीस पचास, तो पचास बटे पाँच करेंगे तो आपका माध्य निकल कर आ गया दस। अब आपको कुछ नहीं करना, यहाँ समेशन और आता है, यानी कि हर किसी को अंतर निकालो फिर स्क्वायर करके जोड़ो। तो यहाँ से जीरो आया, एक का स्क्वायर एक होता है, नौ से किया एक आया, एक का स्क्वायर एक होता है, ग्यारह से किया एक होता है, और नौ से किया एक होता है। यानी कि कुल मिलाकर आपके पास जो माध्य निकल कर आ रहा है वो ये निकल कर आ रहा है चार बटे पाँच, सॉरी वेरिएंस चार बटे पाँच। तो चार बटे पाँच आया सिग्मा स्क्वायर। तो सिग्मा स्क्वायर बराबर चार बटे पाँच है, तो सिग्मा की वैल्यू कितनी हो जाएगी? दो बटे रूट पाँच। तो आपका जो राइट आंसर होगा मानक विचलन का वो यही होगा, ऑप्शन नंबर बी, दो बटे रूट पाँच। क्लियर है? चलिए जेठालाल गड़ा, तो तुम इलेक्ट्रॉनिक्स की दुकान संभालो ना भाई, गड़ा इलेक्ट्रॉनिक्स, तुम्हें क्या मतलब आ रहा पढ़ाई से। चलिए अगला प्रश्न।
त्रिभुज एबीसी आपका समकोण त्रिभुज है और बीडी क्या करती है, बीडी भुजा एसी पर लंब है, इस तरह से। निम्न में से कौन सा कथन सत्य है सर? सत्य कथन यही है कि आप अगर दिमाग लगाते हैं तो ये अगर आपका थीटा मान रहे हो ना आप, तो ये आपका होगा फाई, 90 माइनस थीटा, ये 90 डिग्री है तो ये थीटा हो जाएगा और ये आपका कितना हो जाएगा, फाई हो जाएगा। आप जब इक्वेशन बनाते हो तो आपको समझ में आना चाहिए कि जो बी डी स्क्वायर होता है वो किसके बराबर होता है, ए बी इंटू ए सी। कौन सा आपका डायरेक्ट थ्योरम आपको बता रखी है मैंने, उसी डायरेक्ट थ्योरम के हिसाब से आपको काम करना है। फिर भी मैं अगर आपको ट्राइंगल की बात करूं तो यहां पर आपके सामने A D into C D ये किसके बराबर होता है, बी डी स्क्वायर के बराबर होता है। तो आप हमेशा दिमाग में रखें कि अगर आपको परपेंडिकुलर बी डी निकालना है तो A D into C D कर सकते हैं बी डी स्क्वायर बराबर। ये पहली चीज है। दूसरी चीज, आप एक चीज और याद रख सकते हैं, बोले क्या सर? आप इसके संदर्भ में A B into B C बराबर कर सकते हैं ए सी इंटू बी डी, तो ये भी आप अपने दिमाग में रख सकते हैं, ये भी एक संबंध है, ठीक है। लिख लो जो इंपॉर्टेंट संबंध मैं लिखा रहा हूं। चलिए नेक्स्ट, चार पांच होते हैं, देखिएगा। दस दर्जन से पंद्रह दर्जन आम, बीस दर्जन संतरे बेचने के लिए रखे गए हैं। यदि प्रत्येक में से क्रमशः इतने इतने फल बिक गए तो कुल कितने फल बाकी रह गए? एक बटे दो बिक गए तो पांच बचे, पंद्रह का एक बटे तीन बिक गए तो दो बटे तीन निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, दस। एक बटे चार बिक गए यानी कि दो, तीन बटे चार बाकी है यानी कि कितना हो जाएगा, पंद्रह।
तीस आंसर आ जाएगा। तो ये क्या है, अब तीस इंटू बारह से गुणा कर दो क्योंकि दर्जन में चल रहा है सारा, तो तीन सौ साठ डी आंसर होगा, है ना। मैं तो दर्जन में निकाल रहा था। सॉल्व करिए, ए प्लस बी का होल क्यूब पूछा गया है, मतलब आपसे पूछा गया इसका एक्सपेंशन क्या होगा। तो आप जानते हैं ए प्लस बी का होल क्यूब जानते हैं ना फॉर्मूला, तो वो होता है A cube plus B cube plus three A B into A plus B. Expansion पूरा निकालना है तो A cube plus B cube plus six S square plus six twelve X, ये पूरा एक्सपेंशन है। तो आंसर होगा सी। माध्य और बहुलक क्या होगा सर, आपसे ये पूछा जा रहा है निरंतर तौर पर। मैं हमेशा से कहता हूं कि आप अगर माध्य बहुलक की बात कर रहे हैं तो बहुलक तो मैं निकाल सकता हूं, माध्य के लिए आपको थोड़ी सी मेहनत ज्यादा करनी पड़ेगी। माध्य की बात अगर मैं कर लूं तो देखते हैं, बहुलक की अगर मैं बात कर लूं तो एक और नौ में से होगा, तो एक दो तीन चार पांच, एक दो तीन चार, तो बहुलक बहुलक तो आ गया एक, यानी कि ये दोनों तो उत्तर होने से रहे। आंसर होगा बी और सी में से। अब मैं ध्यान से देखता हूं कि कितने आपको योग करना है ना, तो दस ये बन गया, दस दस दस, तो एक दो तीन चार, चालीस तो ये बना, पचास और दो और दो चार और दो छह, छप्पन, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, चार आ गया। तो आंसर आएगा सी, चार और एक। नेक्स्ट देखिए, एक बिजली का बल्ब इतने रुपए में खरीदा गया था, आठ परसेंट मूल्य की दर में कम होता है, तो एक वर्ष बाद इसका मूल्य कितना होगा? तो आठ परसेंट कितना होता है?
चार दूनी आठ, पच्चीस चौकीस सौ, पच्चीस से कितना हो गया तेईस, खरीदा कितने में गया था बयालीस सौ में, तो बयालीस इंटू चार, चार दूनी आठ या चौबीस, चार वाला आंसर है, तो यानी कि इन दोनों में से उत्तर होगा। पूरा ही आपको हल करना पड़ेगा। तो आंसर कितना आ रहा है अड़तीस सौ चौसठ, सी कर सकते हो। नेक्स्ट, बात वही है। नेक्स्ट बहुत ही आसान है, वह छोटी से छोटी संख्या जो बहत्तर से गुणा करने पर पूर्ण वर्ग बन जाए। अरे दो से गुणा कर दो यार, एक सौ चौवालीस बन जाएगा ना, तो ये पूर्ण वर्ग ही हो गया। नेक्स्ट देखिए, four x plus five y बराबर चौदह, एक्स माइनस फाइव वाई बराबर सोलह, दोनों को जोड़ेंगे, पांच एक्स बराबर आपका हो गया तीस, एक्स बराबर हो गया छः, एक्स बराबर अगर छः हो गया तो छः माइनस का फाइव वाई बराबर सोलह, वाई बराबर आ गया दो, बी। नेक्स्ट, माइनस दो आ रहा है क्या, चेक करने दो, माइनस दो आएगा, डी आंसर होगा। नेक्स्ट।
देखिएगा मेरे प्यारे विद्यार्थीगण, ए और बी एक कार्य को 40 दिन में कर सकते हैं, बी और सी उसी कार्य को 30 दिन में कर सकते हैं, जबकि सी और ए इसी काम को 24 दिन में कर सकते हैं। टोटल वर्क अगर मैं मान लेता हूं कि 120 है तो 40 से कितनी बार जा रहा है, 3 बार, 30 से कितनी बार, 4 बार, 24 से कितनी बार, 5 बार, 9 और 3 12 आ रहा है, तो A plus B plus C बराबर कितना हो जाएगा, 6 हो जाएगा। ए बी सी अलग अलग कितने दिन में करेंगे, तो अगर मैं ए की एफिशिएंसी निकालता हूं तो ए की एफिशिएंसी आ रही है 2, बी की एफिशिएंसी निकालता हूं तो आपको ए और सी घटाना होगा, 5 घटा दिया 1 आ जाएगा, सी की एफिशिएंसी 3 आ जाएगी। तो टाइम कितना कितना लेंगे ये लोग, ये लेगा 60 दिन, ये लेगा 120 दिन और ये लेगा 40 दिन। सी आंसर होगा। नेक्स्ट, विकास अर्थमेटिक की बुक अभी बाद में आएगी, अभी एनटीपीसी सीबीटी 2 का आया है कंप्लीट रीजनिंग maths और जीके वाला, है ना, जो बच्चे हैं उनसे तैयारी कर सकते हैं। किसी घन के कोरों की लंबाई का योग एक वर्ग के परिमाप का आधा है। तो जो बोला गया है कि घन के कोरों की लंबाइयों का योग, घन की जो एज है, कितने एज होते हैं घन में, तो घन के अगर आप एज की बात करोगे तो मेरे हिसाब से 12 होते हैं। कौन कौन से, देखिए 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 और 12। तो आपके जो एज हैं वो 12 हैं। तो मैंने मान लिया 12, इसकी भुजा मैंने ए मान ली थी, तो 12 ए एक वर्ग के परिमाप का आधा है, वर्ग का परिमाप ये है तो वर्ग के परिमाप का आधा है, तो यहां से निकल कर आ जाएगा सिक्स ए बराबर बी। घन का आयतन वर्ग के क्षेत्रफल के बराबर है, तो घन का आयतन क्या है, भुजा का क्यूब, वो बराबर है वर्ग के क्षेत्रफल के।
तो मैं यहाँ से वैल्यू रखता हूँ कि मुझे वर्क की भुजा चाहिए ना, तो मैं एक ही वैल्यू रखता हूँ, बी का क्यूब बटे 216 और ये हो जाएगा बी स्क्वायर। तो बी की वैल्यू आ गई 216 यूनिट। तो ये आपका राइट आंसर आ गया। काफी पूछा जाने वाला प्रश्न है और इस तरह से आ जाएगा। सर आपने अपनी बुक में प्रीवियस ईयर सेट भी डाले हैं क्या? आयुष लास्ट में है पांच, बाकी बीस मोस्ट एक्सपेक्टेड है। मजा आ जाएगा, करने से ही पता चलेगा कि कितनी अच्छी है, है ना। चलिए बिना करे तो क्या कहें। आइए सर, चीनी के मूल्य में एक्स परसेंट की वृद्धि होती है, चीनी की खपत में इतने परसेंट की कमी होती है और व्यय में कोई वृद्धि ना हो, ठीक है, यानी कि व्यय कांस्टेंट है, तो जो चीनी की कीमत है ना, वो खपत है, खपत की कमी चीनी की वृद्धि के बराबर हो जाएगी। तो तेरह तिया उनतालीस, कैरी आया तीन, तेरह दूनी छब्बीस और तीन उनतीस, तो ये हो गया सर तीन सौ बटे तेरह परसेंटेज, तो ये हो गया तीन बटे तेरह। यानी कि कहने का मतलब साफ साफ है कि अगर खपत आपकी तेरह से दस हो रही है तो कंजम जो आपका मूल्य है वो दस से तेरह होगा, तो x क्या है तीन बटे दस इंटू सौ, तो x का आपका वैल्यू आ गया थर्टी परसेंट। X अगर थर्टी परसेंट आ गया तो चार सौ का थर्टी परसेंट हो जाएगा एक सौ बीस। चलिए टाइम्स अप हो गया। 160 मीटर 740 मीटर लंबे पुल को 40.5 सेकंड में पार कर रहे हैं, तो आपको ट्रेन की स्पीड निकालनी है। ध्यान रहे ये मीटर पर सेकंड में है, इसको आप क्या लिख सकते हो इक्यासी बटे दो, जो कि लिखना भी चाहिए। तो ये हो गया सर नौ सौ अठारह सौ बटे इक्यासी, और इसको मीटर प्रति सेकंड में बदलने के लिए, किलोमीटर प्रति घंटा में बदलने के लिए अठारह बटे पांच का भाग दे दीजिए।
है ना। तो नौ नाम इक्यासी, दो और दो, पांच से काटा ये बीस बार, तो बीस दूनी चालीस दूनी अस्सी आपका राइट आंसर आ जाएगा। मैंने बुक के बारे में वीडियो बनाई है डियर, आप जाके देख सकते हैं ना भाई, पूरा बताया है कि उसमें एक ग्रुप जुड़ता है, अगर कोई दिक्कत आए तो आप बच्चों के साथ डिस्कशन कर सकते हो, वो सारी चीज़ें मैंने डाली हैं ऑथेंटिसिटी के साथ में, है ना, और वो केवल ऑनलाइन अवेलेबल है, है ना, बताया, सब बताया मैंने, तो आप उस चीज़ को वहाँ देख सकते हैं। अब यहाँ देखिए आंसर भी आ गया, देखते हैं कि एक ढाई दर्जन, अब यहाँ खेल है सर, ढाई दर्जन सेवों का क्रय मूल्य तीन सौ है, प्रत्येक सेब को पंद्रह रुपए बढ़ा दे बेचा जाता है पंद्रह रुपए में, तो लाभ बताओ। तो एक सेब की कीमत निकालते हैं, ढाई दर्जन यानी कि चौबीस और छह तीस सेब, तो तीस सेब तीन सौ रुपए के, एक सेब दस रुपए का, पंद्रह रुपए में बेच रहे हैं, तो पांच बटे दस इंटू सौ, तो जो आपका वो आ जाएगा पचास परसेंट आ जाएगा बी। नेक्स्ट, तो बोला जा रहा है कि भाई आपको प्रतिच्छेदन बिंदु निकालने हैं, तो x minus सात वाई बराबर माइनस का पांच, थ्री एक्स प्लस वाई बराबर आपका सात है। तो आपको प्रतिच्छेदन, अच्छा y अक्ष के समांतर हो, ठीक है, हाँ। एएलपी की वैकेंसी अभी पहले ये तो क्लियर हो जाए भाई, यही नहीं हो रही है अभी, तुम्हें उसका पड़ा हुआ है, पहले इनको तो क्लियर हो जाने दो, ये तो एग्जाम नहीं हो पा रहे हैं।
देखिए अब यहाँ हम चलते हैं माइनस माइनस प्लस या माइनस, माफ कीजिए, ये कट गया, ये हो गया सात तिया इक्कीस माइनस का बाईस वाई, पंद्रह और सात बाईस, तो y बराबर आ गया एक, तो y बराबर एक आ गया, तो y माइनस का वन, अब y बराबर एक आ गया तो x बराबर भी निकाल सकते हो, तो x बराबर अपना निकल कर आ जाएगा छः, कितना निकल कर आ रहा है, हम्म x बराबर कितना निकल कर आ रहा है, y बराबर एक रखोगे तो x बराबर दो आ जाएगा ना, तो x बराबर दो आ जाएगा, तो x माइनस टू एक समीकरण हो गई। नेक्स्ट, क्योंकि y जीरो कर दो फिर इसमें, एएलपी की वैकेंसी तब आएगी जब <laughs> शादी के बाद जब बच्चा फॉर्म भरेगा ना आपका, वो भरेगा, फिर दोनों साथ में जाना एग्जाम देने, लेकिन तुम्हारे कंसेप्ट स्ट्रांग हो जाएंगे तब तक, तो फिर आप उसको पढ़ा सकते हो। चौदह, पैंतीस और छप्पन का लेस पे क्या होगा, तो हम यहाँ कह सकते हैं सर ये सात दूनी चौदह है, पैंतीस को हम सात पंजे पैंतीस और सातों आठू छप्पन, तो यहाँ देखो सात तो चलेगा ही चलेगा, पांच भी चाहिए और आठ भी चाहिए, तो सात चौके अट्ठाईस, दो सौ अस्सी आपका राइट आंसर आएगा। नेक्स्ट करिए लास्ट क्वेश्चन। चलिए इसको कैसे करेंगे, x का इससे गुणा करते हैं तो टू एक्स स्क्वायर माइनस का एक्स वाई प्लस चार x y minus two y square, तो two x square three x y minus two y square. चलिएगा आप पढ़ाओगे कि नहीं? बिल्कुल पढ़ाएंगे भाई, हमारे संपर्क में जो भी आएगा हम तो उससे यही कहेंगे कि मैंने कहा अगर ज़िंदगी जीनी है और एक स्टूडेंट लाइफ को जीना है तो एक बार रेलवे का फॉर्म भर के देखो, पता ही नहीं चलेगा तुम्हें, साल से साल यूं ही गुजर जाएंगे। ऐसा लग रहा है पता नहीं कौन सी सभ्यता में जी रहे हैं कि इनसे पेपर बन नहीं रहा है, पेपर सेट नहीं हो रहा है, या पेपर अपलोड नहीं हो रहा है, सिस्टम समझ में नहीं आ रहा मेरे तो, हैं चक्कर कहाँ है, कृपा कहाँ अटकी पड़ी है कि इनकी कोई हार्ड डिस्क में पेपर लेकर गए वो कि वो क्रैश हो गई। भाई जो भी चीजें बताओ तो सही। तो ये है। अब होमवर्क नोट करिए, सत्रहवां, अठारहवां, उन्नीसवां और बीसवां। सुबह ग्यारह बजे हमने ये पढ़ाया कंपाउंड इंटरेस्ट, ठीक है। कंपाउंड इंटरेस्ट का टेस्ट होगा शाम को साढ़े छह बजे, रात को आठ बजे मॉक टेस्ट होगा, जरूर दिया करो, ठीक है। Sahil ten as a code लगाकर आपको जुड़ना है। सीईटी कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट, इन सब के लिए तैयारी आपकी बढ़िया चल रही है, सही तरीके से कराया जा रहा है हर एक चीज को। Unacademy लर्नर ऐप पर आपको जाना है, एसएससी एग्जाम पर जाना है, गेट सब्सक्रिप्शन पर जाकर चौबीस महीने का बैच लेना है और Sahil ten as a code लगा देना है और अप्लाई कर देना है। अप्लाई करते ही आपको डिस्काउंट मिलेगा Sahil ten as a code लगाकर, और बस बढ़िया तरीके से पढ़ाई करते रहिए। आज के doubt feature, raise hand feature, सारे फीचर आपको मिल जाएंगे। साथ के साथ ये टेलीग्राम है, यहाँ पर आप मेरे से कनेक्ट हो सकते हैं। लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और मस्ती से पढ़ते रहिए। और भैया जिनको एनटीपीसी लग रहा है हो जाएगा, वो प्रैक्टिस शुरू कर दो, बस इतनी सी रिक्वेस्ट है, क्योंकि टाइम लगेगा उसमें, एक सौ बीस, एक सौ बीस क्वेश्चंस हैं, ठीक है ना। चलिएगा, तो अपना तैयारी करते रहो, क्या कर सकते हैं बताओ। एक अध्यापक पढ़ा सकता है, हमारा क्या होने वाला है, हमारा दोहरा शतक होने वाला है, हैं? हमारा दोहरा शतक होने वाला है। वन एट्टी सेवन पर पहुंच गए हम, वन एट्टी सेवन नंबर लेक्चर। और मुझे अच्छे से याद है, मैंने, मैंने, मैंने शुरुआत किया था शायद ये, अ, छः सात महीने पहले, फरवरी के टाइम किया था शायद, फरवरी से पहले किया था, पता नहीं कब किया था, याद नहीं है, है ना। तो मैंने सोचा भाई अब एग्जाम हो जाएगा, एग्जाम से पहले अंतिम प्रैक्टिस है तो इसमें सारी चीज़ें कवर हो जाएंगी। अब जिस तरह से तुम्हें भी फ्रस्ट्रेशन लेवल आता है, मेरे आदमी वन एट्टी सेवन पे पहुंच गया भाई, not out. हम्म, ठीक है, अब मार्च में किया था शायद, पता नहीं, ध्यान नहीं आता तो भूल भी गए। ठीक है, तो ऐसे ही पढ़ते रहो भाई, है ना। Take care, love you all, have a nice day. मिलते हैं आपसे अगले सेशन में, ठीक है, बाय।